So hello everyone, how are you? This is me Yashwant Kumar and welcome back to our new video. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि मैंने कैसे अपने बॉडी को ट्रांसफॉर्म किया। ठीक है, आप देख सकते हैं कि मेरी फिजिक कुछ इस प्रकार से थी, उसके बाद मैंने ऐसे ट्रांसफॉर्म किया। मैं बहुत दिन से जिम कर रहा हूँ, बहुत सालों से जिम कर रहा हूँ, लेकिन मैं आपको कुछ टेक्निक बताऊँगा जिसके मदद से आप भी अपनी बॉडी को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। एंड यहाँ पे कम्प्लीटली नेचुरल बात होने वाली है, कोई प्रोटीन पाउडर नहीं, कोई सप्लीमेंट्स नहीं, कोई ड्रग्स नहीं, कोई स्टेरॉइड्स नहीं, बिल्कुल कंप्लीट हंड्रेड टेन परसेंट natural बात होने वाली है। तो मैंने अपने आप को कैसे नेचुरली ट्रांसफॉर्म किया विदाउट प्रोटीन पाउडर। ठीक है, स्टेरॉइड तो बहुत दूर दूर की बात है। मैं पहले बता दूं कि भाई मेरे पास फ़ोटो खिंचवाने के लिए पैसे नहीं है, मोबाइल से फ़ोटो खींचता हूं तो स्टेरॉइड कहाँ से लूँगा। एंड मेरी बॉडी देख करके आप समझ सकते हैं कि मैं कंप्लीट नेचुरल हूँ। ठीक है, क्योंकि स्टेरॉइड्स वाली बॉडी दूर से ही दिख जाती है। एंड यार पतला दुबला इंसान हूँ यार, इतनी बॉडी तो कोई भी ट्रांसफॉर्म कर सकता है, राइट। तो मैंने कैसे किया, चलिए बात करते हैं। सो, सबसे पहले मैं बात बता दूं आपको कि अगर आप अपना बॉडी को ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं, आपको पैसेंस रखना पड़ेगा। अगर आप पैसेंस नहीं रखोगे तो ट्रांसफॉर्म करना मुश्किल है, क्योंकि ये आपके लाइफस्टाइल में होना चाहिए। ये नहीं कि आपने बस सोच लिया कि मुझे तो जिम जाना है और तीन महीने में मेरी बॉडी बिल्कुल चेंज हो जाएगी, ऐसा नहीं होगा गाइज। अगर ऐसा पॉसिबल है तो वो इंजेक्शन लगवा करके, और इंजेक्शन की बॉडी फिर ऐसे भी ख़राब हो जाती है, जैसे आप अपना पी सी टी करवाओगे ख़राब हो जाएगी बॉडी। ठीक है, तो आप नेचुरली अपने आप को ट्रांसफॉर्म करो, उसके लिए आपको पैसेंस की ज़रूरत है। आपको कम से कम एक अच्छा खासा मसल गेन करने के लिए साल भर तो लग ही जाएंगे। साल भर आप मान के चलो कि साल भर तक तो आप नोटिस ही नहीं करो कि कुछ चेंज हुआ कि नहीं हुआ। आप अपने आप को साल भर के बाद देखना, आप कम से कम लीन मसल मास कम से कम तो पूरा साल में पाँच से छः पाउंड गेन कर लोगे। लीन मसल की बात कर रहा हूँ मैं, पाँच से छः पाउंड लीन मसल आराम से गेन कर लोगे नेचुरली। ठीक है, एंड पाँच से छः पाउंड बहुत ज़्यादा मसल होता है। जब आपकी बॉडी में पाँच से छः पाउंड मसल्स आएगी ना, तो अपने आप को देखोगे ना मिरर में तो बोलोगे वाओ क्या चेंजेस आया है। तो सबसे पहली चीज़ पैसेंस। दूसरी चीज़ कि अपने जो भी खाना आप खा रहे हो पूरे दिन में, उसे प्लीज़ मेजर करना स्टार्ट करो। आप मेजर करना जैसे ही स्टार्ट कर दोगे ना, उसी दिन से आपकी फिटनेस की जर्नी शुरू हो जाएगी। तो मेजर करना स्टार्ट करो। तीसरी चीज़ कि आप अपने डाइट में प्रोटीन को हाई रखो, कार्ब्स एंड फैट को मॉडरेट रखो, प्रोटीन प्रोटीन को हाई रखो। अब प्रोटीन कितना ज़्यादा लेना है तो इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ कि अपना आपका जितना बॉडी वेट है उसका डबल एटलीस्ट कम से कम तो उसका डबल रखो, ऐसे टू पॉइंट फाइव भी आप रख सकते हो। ठीक है, बात करते हैं चौथी चीज़, तो डेली आपको वर्कआउट करना है। ये नहीं कि आज आप जिम आज जिम गए उसके बाद एक महीना तक गायब, ऐसा नहीं। कम से कम आप रूटीन बना लो कि मुझे डेली जिम जाना है तो जाना है, तभी बॉडी ट्रांसफॉर्म होगी। आप छोड़ छोड़ कर करोगे तो आपकी मसल्स में ना वो पुश नहीं मिल पाएगा।
तो फिर बॉडी ट्रांसफॉर्म होने में दिक्कत होगी, ठीक है। तो डेली वर्कआउट करना है, अपना जो खा रहे हो उसे कैलकुलेट रख करना है, प्रोटीन को हाई रखना है, ठीक है, पैसेंस रखना है। इन सब सारी बातें को अगर आप फॉलो करते हो एंड अच्छा से रेस्ट देना है अपनी बॉडी को, इन सब चार पांच बातें को अगर आप फॉलो करते हो, अपनी लाइफ स्टाइल में इसे ढालते हो, अपनी लाइफ स्टाइल बना लेते हो अगर इसे, आपकी बॉडी डेफिनेटली चेंज हो जाएगी। एंड नया नया साल आया है तो आप डेफिनेटली अपने आप को चेंज कर सकते हैं, अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं गाइज। तो वीडियोज़ कैसी लगी ज़रूर बताना एंड इसी तरह की और भी फिटनेस से रिलेटेड, वर्कआउट से रिलेटेड अगर आप टिप्स देखना चाहते हैं, टिप्स जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, मैं आपको प्रॉपर वीडियोज़ बना करके दे दूंगा एंड आपको गाइड करूंगा। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए guys bye bye, take care, अपना ध्यान रखो गाइज, बाय बाय।